दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। haryana का विधानसभा चुनाव नजदीक है, कभी भी चुनाव दस्तक दे सकता है और चुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक दल अपनी तैयारियां कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, इन दोनों के बीच जहां मुख्य मुकाबला देखा जा रहा है, तो वहीं आम आदमी पार्टी हो, इंडियन नेशनल लोकदल हो, जननायक जनता पार्टी हो या फिर आज़ाद समाज पार्टी हो या फिर इनेलो और बसपा का गठबंधन, ये तमाम राजनीतिक दल haryana के अंदर अपनी संभावनाएं भी तलाश रहे हैं। सभी राजनीतिक दल देख रहे हैं कि आखिर haryana में उनके लिए क्या उम्मीदें हैं। भारतीय जनता पार्टी के लिए जहां अपना 10 साल का शासन बचाने की चुनौती है, तो फिर कांग्रेस के लिए 10 साल पुराना जो उनका राज हाथ से चला गया था उसको लाने की चुनौती है। इंडियन नेशनल लोकदल के लिए चुनौती ये है कि जो उनका राजनीतिक सूखा शुरू हुआ वो आखिर खत्म हो कैसे। जननायक जनता पार्टी क्या किंग मेकर दोबारा बन पाए, उसकी प्लानिंग ये है। आम आदमी पार्टी जिसके नेता arvind kejriwal का haryana से जन्म है, वो कहते हैं, जिनका haryana में जन्म हुआ, वो चाहते हैं कि और उनकी पार्टी कि haryana के अंदर आम आदमी पार्टी कैसे अपनी जड़ें जमाए, और इस सब को लेकर तमाम दल अपनी तैयारी में हैं। आज मैं इस वीडियो में आपके साथ चर्चा में हूं haryana के अंदर आखिर आम आदमी पार्टी का क्या वजूद है और इस चुनाव में यानी कि 2024 के चुनाव में क्या हो सकता है। आज 16 अगस्त है, आज arvind kejriwal का जन्मदिन भी है, आम आदमी पार्टी के मुखिया। तो इस वीडियो में शुरू करने से पहले हम arvind kejriwal जी को उनके जन्मदिन की बधाई देते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि वो स्वस्थ रहें और उनका जीवन उच्च स्तर तक पहुंचे, यानी कि राजनीति के शिखर को जहां तक चाहते हैं वो वहां तक छुएं। अब बात आ जाती है haryana की। arvind kejriwal आजकल जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं वो जेल में बंद हैं। दिल्ली का जो कथित शराब घोटाला है उस मामले को लेकर के वो ईडी से तो उनको जमानत, ईडी वाले मामले में जमानत मिल चुकी है, एंटरिम बेल हो चुकी है, लेकिन सीबीआई के मामले में वो भी जेल में है और 23 तारीख को सुनवाई होनी है, 23 अगस्त को। arvind kejriwal के जेल में होते हुए उनकी धर्मपत्नी sunita kejriwal मोर्चा संभाले हुए है। आजकल वो पूरे haryana में घूम रही है। sunita kejriwal haryana के कोने-कोने में जा करके कह रही हैं कि मेरे पति arvind kejriwal haryana के लाल हैं। मैं आपको बताता चलूं कि haryana की सिवानी मंडी में, सिवानी मंडी के अंदर उनका जन्म हुआ और sunita kejriwal कह रही हैं कि 16 अगस्त 1968 को जब arvind kejriwal का जन्म हुआ तो उस दिन जन्माष्टमी थी, यानी कि वो उसको आध्यात्मिक पौराणिक जोड़ना चाहती हैं, बताना चाहती हैं कि arvind kejriwal जैसे भगवान कृष्ण के अवतार हैं। खैर, हर व्यक्ति के लिए, चाहे वो राजनीतिक दल के अंदर कोई भी पद पे हो, जो उसके कार्यकर्ता हैं या फिर पति अपनी पत्नी के लिए या पत, कोई भी व्यक्ति अपनी संतान के लिए, अपनी औलाद के लिए वो भगवान के समान ही हुआ करता है। अगर sunita kejriwal कह रही हैं कि 16 अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ जब उनके पति arvind kejriwal का जन्म हुआ, उस दिन जन्माष्टमी थी और वो वहाँ जोड़ रही हैं, तो हम इसको कोई बहुत बड़ी बात भी नहीं मानते। अब बात आ जाती है कि haryana के अंदर आम आदमी पार्टी का वजूद क्या है, आम आदमी पार्टी का अस्तित्व क्या है और आगे क्या हो सकता है। तो मैं आपको बताता चलूं कि 2014 के लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी ने चुनाव लड़ा था। 2019 के चुनाव में आम आदमी पार्टी ने चुनाव लड़ा था लोकसभा का, ये दोनों चुनाव में। 2014 में आम आदमी पार्टी अपने बूते चुनाव मैदान में थी, तो 2019 के चुनाव में जननायक जनता पार्टी से गठबंधन था। haryana की एक भी सीट पर 2014 में आम आदमी पार्टी की जमानत नहीं बची थी, जमानत जब्त हो गई थी। 2019 का जो लोकसभा चुनाव हुआ उसमें आम आदमी पार्टी गठबंधन के तहत थी जननायक जनता पार्टी के साथ, और उस चुनाव में आम आदमी पार्टी ने सात सीटों पर चुनाव लड़ा और स्थिति पिछले बार से भी यानी कि 2014 से भी खराब रही। अब जब 2024 का चुनाव हुआ अभी हाल ही में लोकसभा का, तो इस चुनाव के अंदर आम आदमी पार्टी इंडिया गठबंधन के तहत चुनाव मैदान में थी। सुशील गुप्ता कुरुक्षेत्र से कैंडिडेट थे, एकमात्र सीट मिली थी कुरुक्षेत्र की आम आदमी पार्टी को haryana के अंदर। और इस चुनाव के अंदर कुरुक्षेत्र लोकसभा से सुशील गुप्ता ने बेहतरीन प्रदर्शन किया, वो दूसरे स्थान पर रहे और थोड़े से वोटों से वो चुनाव हार गए, लगभग बाईस चौबीस हजार वोट से। अब बात आ जाती है कि क्या वो वोटर कांग्रेस का था या वो आम आदमी पार्टी का था। खैर, इसमें जाए बिना हम आपको और एक बात और बता दें कि इस चुनाव में यानी कि 2024 के लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी जो कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ी, उनके कैंडिडेट सुशील गुप्ता तीन विधानसभा सीटों पर आगे रहे। यानी कि नौ जो सीटें एक लोकसभा में होती है उनमें से तीन पर kejriwal की पार्टी आगे रही, 33% यानी कि सीटें उसमें उनको मिल गई विधानसभा के हिसाब से देखें तो। अब चुनाव विधानसभा की बात कर लें तो 2014 का विधानसभा चुनाव आम आदमी पार्टी मैदान में नहीं थी। 2019 के विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी मैदान में आई, लेकिन एक भी सीट नहीं मिली और किसी भी कैंडिडेट की haryana के अंदर जमानत नहीं बची। अब जब 2024 के विधानसभा चुनाव की तैयारी है तो आम आदमी पार्टी पूरे haryana के अंदर रैलियां कर रही है। अपनी रैलियों के जरिए वो परिवर्तन की, बदलाव की तमाम बातें कर रही है। arvind kejriwal के बारे में बातें कर रही है। अभी हाल ही में दो दिन पहले, तीन दिन पहले संजय सिंह की रैली हुई, हथीन के अंदर। sunita kejriwal रैली कर चुकी हैं haryana के अंदर आठ दस अब तक कम से कम। भगवंत मान रैली कर चुके हैं, संजय सिंह रैली कर चुके हैं, अनुराग ढांडा रैलियां रोज करते हैं, रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस होती हैं, मनीष सिसोदिया की पदयात्रा का प्लान है। अब बात यह आ जाती है कि जिस प्रकार से sunita kejriwal कह रही हैं कि arvind kejriwal haryana के लाल हैं और ऐसा उनका कैंपेन भी है कि haryana का लाल करेगा कमाल, इस प्रकार के तमाम कैंपेन भी चला रही है आम आदमी पार्टी। और आम आदमी पार्टी इस समय चर्चाएं ये है कि इस जुगाड़ में है भी है कि क्या किसी से गठबंधन हो और या फिर चुनाव मैदान में अपने बूते उतरा जाए। हालांकि कहने के लिए तो कह रहे हैं आपके तमाम नेता कि सभी नब्बे की नब्बे सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, लेकिन वो गठबंधन के तहत कहीं कोई फैसला भी हो सकता है या फिर अपने बूते चुनाव मैदान में होगी आम आदमी पार्टी, इस पर नजरें हैं। अब मैं आपसे मुख्य बात पर आ रहा हूं कि क्या arvind kejriwal के लिए haryana के अंदर कोई संभावनाएं तलाशी जा रही हैं। मेरे राजनीतिक सूत्र बता रहे हैं कि arvind kejriwal जो अभी फिलहाल तिहाड़ जेल में है शराब घोटाले के मामले में, arvind kejriwal को भी जल्दी ही जमानत मिल सकती है। haryana का विधानसभा चुनाव आप मान करके चलें कि अक्टूबर के अंदर कभी भी होगा, यानी कि आज से अगर देखें तो लगभग चवालीस पैंतालीस दिन बाकी रह गए और उसके लिए जो काउंटडाउन है वो उल्टी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। हालांकि चर्चाएं तो ये भी हैं कि आज भी चुनाव की तारीखों का ऐलान हो सकता है, लेकिन ये दोपहर होते होते आपको भी पता चल जाएगा। लेकिन बात ये आ जाती है कि अगले 45 दिन के अंदर आम आदमी पार्टी haryana में कौन सा करिश्मा करेगी, क्या कहीं गठबंधन करेगी? arvind kejriwal अगर जेल से बाहर आते हैं तो फिर उनके लिए क्या प्लान होगा? जो आम आदमी पार्टी के इंटरनल सूत्रों का कहना है वो ये है कि arvind kejriwal के नेतृत्व में चुनाव मैदान में होगी आम आदमी पार्टी। मैं आपको बताता चलूं कि जब पिछले समय पंजाब के अंदर चुनाव हुआ था तो हालांकि पंजाब के चुनाव से पहले भी बात चलती थी कि क्या arvind kejriwal पंजाब से सीएम फेस होंगे, लेकिन क्योंकि वहां जो पंजाब की पॉलिटिक्स है वो सिख राजनीति है और कोई केशधारी व्यक्ति ही उसको ही जनता पसंद करती है, तो वहां भगवंत मान कैंडिडेट हुए। लेकिन arvind kejriwal के मामले में और haryana को अगर जोड़ करके देखते हैं तो फिर एक बात जरूर है, एक तो arvind kejriwal का haryana से मूलतः जुड़ाव है, वो haryana के बाशिंदे हैं, haryana की उनकी पैदाइश है, haryana के अंदर उनका बड़ा लंबा समय चला है। और दूसरी बात, उनकी पार्टी इस समय सक्रिय राजनीति में haryana के अंदर लगातार रैलियां दौरे कर रही है। और जो मैं आपको बताने चल रहा हूं कि जो haryana के सीएम फेस यानी कि arvind kejriwal के चेहरे पर चुनाव मैदान में होगी तो उस स्थिति में क्या है, वो मामला ऐसा है कि arvind kejriwal को जेल से आने के बाद में जब उनको जमानत मिल जाती है तो haryana के अंदर बड़े चेहरे के रूप में आम आदमी पार्टी तुरंत पेश करेगी। चर्चाएं कुछ ऐसी भी हैं कि arvind kejriwal को मुख्यमंत्री पद का चेहरा भी प्रोजेक्ट किया जा सकता है।
कुछ चर्चाएं तो ऐसी भी हैं कि arvind kejriwal दिल्ली के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा भी दे सकते हैं बाहर आने के बाद। दिल्ली की जिम्मेदारी किसी और को दी जाए और haryana की राजनीति arvind kejriwal करें, ये भी चर्चाएं हैं इस प्रकार की भी। और राजनीतिक गलियारों में तो ये भी चर्चाएं हैं कि arvind kejriwal के लिए सुरक्षित विधानसभा की सीट भी ढूंढी जा रही है। और मैं आपको अगले इस, इस वीडियो के जो अंतिम चरण में आपको यही बताता चलूं कि जो arvind kejriwal के लिए सीट का चयन किया जा रहा है, सीट ढूंढी जा रही है, उस पर तीन चार विधानसभा सीटों पर गंभीर मंथन है। जिन विधानसभा सीटों पर मंथन है उनमें एक विधानसभा सीट फरीदाबाद की भी है, फरीदाबाद 89। एक विधानसभा सीट उसके अंदर पानीपत की भी है, एक विधानसभा सीट उसके अंदर हिसार की भी है। हालांकि चर्चा तो भिवानी और करनाल को लेकर भी होती है, लेकिन इन तीन सीटों पर प्रमुखता से और गंभीरता से मनन मंथन हो रहा है कि अगर arvind kejriwal को मुख्यमंत्री चेहरा प्रोजेक्ट किया जाए और arvind kejriwal के लिए कोई सुरक्षित विधानसभा की सीट ढूंढी जाए तो कौन सी, तो उनमें से ये तीन नाम आगे चल रहे हैं। मैं आपको यहां एक बात और भी जोड़ दूं दोस्तों कि ये फरीदाबाद की जो विधानसभा सीट अगर बात चलती है तो फरीदाबाद दिल्ली के साथ जुड़ा हुआ है और फरीदाबाद के अंदर ये अग्रवाल कम्युनिटी के यहाँ मतदाता अच्छा है। यहाँ पर लगभग तीन चार कॉलोनियाँ और कुछ झुग्गी बस्ती भी हैं, लगभग चालीस पैंतालीस हज़ार वोट वहाँ भी है और लगभग बीस हज़ार के आसपास मुस्लिम मतदाता भी है फरीदाबाद 89 सीट पर। और इसको लेकर के arvind kejriwal के लिए ये सीट मुफीद हो सकती है। अगली सीट की जो बात आती है वो पानीपत। पानीपत के अंदर भी अग्रवाल मतदाता बड़ी संख्या में है। हालांकि वहाँ पंजाबी बाहुल्य सीट है और पिछले चुनाव से लगातार देखें तो आजकल वहाँ से प्रमोद विज विधायक हैं भाजपा के, इससे पहले रोहिता रेवड़ी विधायक थीं। लेकिन पानीपत के अंदर भी अग्रवाल कम्युनिटी भी है, पानीपत के साथ भी वही बात कि वो दिल्ली से टच है और पानीपत के अंदर भी मुस्लिम मतदाता भी एक ठीक ठाक संख्या में है। अगर अगली बात जो मैंने आपसे हिसार की बोली तो हिसार जिले से कुल जो तो हिसार जिले से arvind kejriwal का जो मैंने आपको बताया सेवानी मंडी, तो हिसार जिले से उनका पैतृक जिला बन जाता है वो। हिसार विधानसभा सीट की भी आप देख लें तो हिसार विधानसभा सीट भी शहरी विधानसभा सीट है पूरी तरह से। वहां पर ज़्यादातर एक बार 87 में वहां पर सैनी विधायक बने और नहीं तो ज़्यादातर वहां पर अग्रवाल और कभी-कभी वहां पंजाबी विधायक बनते रहे। अग्रवाल के चेहरे के तौर पर देखें तो आजकल भी वहाँ कमल गुप्ता विधायक हैं, 2019 में विधायक बने थे, 2014 में विधायक बने, उससे पहले 2009 में सावित्री जिंदल विधायक थी, 2004 में सावित्री जिंदल विधायक थी, उससे पहले ओपी महाजन वहां से विधायक रहे, ओम प्रकाश महाजन।
निर्दलीय विधायक रहे दो बार, वो पंजाबी समाज से आते हैं। तो इस लिहाज से हिसार विधानसभा सीट पर भी नज़र हो सकती है अरविंद बाबू की। तो ये तीन विधानसभा सीटें मैंने आपको बताई। हालांकि चर्चा इसके अंदर भिवानी की भी कहीं आती है, कहीं करनाल की भी आती है, लेकिन प्रमुख जो है, अगर arvind kejriwal को haryana की राजनीति में रिशफल किया जाता है, यानी कि दिल्ली से haryana में, और arvind kejriwal haryana की राजनीति करते हैं, तो फिर उस स्थिति में इन तीन विधानसभा सीटों पर नजर रहेगी। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है कि haryana के अंदर क्या आम आदमी पार्टी इस चुनाव में जो 2024 में विधानसभा का होना है, कैसा प्रदर्शन कर सकती है? आपको क्या लगता है कि 2024 के विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी का haryana में जैसे लोकसभा में गठबंधन हुआ, कोई गठबंधन के तहत भी चुनाव मैदान में हो सकती है या अपने दम पर होगी? और सबसे प्रमुख सवाल कि अगर arvind kejriwal haryana के अंदर बतौर मुख्यमंत्री चेहरा आते हैं तो फिर haryana की जनता उनको कितना पसंद करेगी, अंगीकार करेगी? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।